है FromMiddleClassToMoneyClass। और इस टॉपिक में या इस सीरीज में मैं कम कम करीब करीब आपके साथ 16 प्लस वीडियो शेयर करूंगा। इन्हें आप ना तो यूट्यूब की वीडियो मानिएगा, ना ही कोई इसको वन लेक्चर मानिएगा, बल्कि आप इसे यूज करिएगा एक कोर्स की तरह। ये कोर्स मेरा आजमाया हुआ है, I have tried it. मैं कई बार देखता हूं कि जो कुछ चीजें मैंने की हैं वो इस कोर्स में हैं, और जो नहीं की थी जिनकी वजह से फेलियर मिला है वो भी इसी कोर्स में है कि कहीं आपने ये गलती तो नहीं की। इसलिए मैं इस कोर्स को आपके साथ शेयर करना चाह रहा हूं। मैं आपको एश्योर करता हूं कि ये कोर्स अगर आप इसे पूरी तरह से मेरे साथ ज्वाइन करेंगे अगले 15 से 16 दिन तक इसी समय, तो आप एक खूबसूरत कोर्स को पा रहे होंगे। यद्यपि मैं जानता हूं आपने बहुत सारी बुक्स पढ़ी होंगी, बहुत सारे ट्रेनर्स की टॉक्स भी सुनी होगी, लेकिन मैं आपको ये शेयर करना चाहता हूं, ये कंफर्म करना चाहता हूं कि जो आज आपको यहाँ पे मिलेगा वो बाकी लोगों से यूनिक होगा, साइंटिफिक होगा, और उस प्रोसेस को अगर आप शुरू करेंगे तो वो रिजल्ट ओरिएंटेड भी होगा, यानी कि आपको परिणाम मिलेंगे। कोई भी थ्योरी तब तक सच होती है जब तक कि वो प्रोसेस उसकी फेल ना हो। और मैं आपको गारंटी देता हूं कि अगर आप इन सत्रह, सोलह, सत्रह टॉपिक्स को जब मैं आपके साथ शेयर करूंगा, अगर आप इन्हें लागू करेंगे तो ये प्रोसेस आपकी पूरी तरह से सफल होगी। तो ये एक आपके लिए प्रीसपोजिशन, एक बिलीफ है, ये मेरी एश्योरेंस होगी। सिंपल भाषा में मैं दूंगा, अपने सिंपल शब्दों से आपके दिमाग में उतारने की कोशिश करूंगा इस कोर्स को। अगर आप ये कह रहे हैं कि ये कोर्स किसके लिए है, ये उन लोगों के लिए है जो शुरुआत करना चाहते हैं कि चलो एक बार फिर अमीरी की तरफ चलते हैं, भले ही फेलियर मिले हों। ये उन लोगों के लिए जो ये मानते हैं कि मेरी एजुकेशन नहीं है, सिचुएशन ऐसी चल रही है पिछले कुछ स-, 2 सालों से, 5 सालों से कि बार बार फेलियर मिल रहा है, तो आप एक नई शुरुआत कर सकते हैं इस कोर्स के साथ। ये उन लोगों के लिए भी है जो ये मानते हैं कि उनकी पढ़ाई ज़्यादा नहीं हुई है, वो कम पढ़े लिखे हैं। ये उन लोगों के लिए भी है ये मानते हैं कि हम तो, आ, मंथली इनकम पर जीते हैं, सैलरी हमें मिलती है, हम जॉब में हैं तो हम कैसे अमीर बने। ये मेल्स के लिए भी है और ये फीमेल्स के लिए भी है।
सवाल उठता है कि आप ये भी पूछेंगे कि ये सवाल, ये कोर्स मैं आपके साथ फ्री में क्यों दे रहा हूं? ये तो मेरे लिए एक पेड वर्कशॉप बन सकती है। बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, ये पेड वर्कशॉप बन सकती थी, लेकिन मैं आपके साथ इसे शेयर कर रहा हूं फ्री ऑफ कॉस्ट, मित्र भाव से, यानी कि एज ए फ्रेंड। तो आप बगैर कुछ क्वेश्चन पूछे हुए एक एक टॉपिक को लेते रहिएगा, इसमें कहीं भी राशनिंग नहीं होगी। मैं ये भी नहीं कहूंगा कि इस टॉपिक को पर्टिकुलर वर्कशॉप में आकर मुझसे पूछिएगा, ये कोर्स पूरा कंप्लीट होगा। अगर आप ये मानते हैं कि पैसा आपके साथ एक बेहतर रिश्ता नहीं रखता है या आप उसके साथ बेहतर रिश्ता नहीं रखते हैं, तो इस कोर्स को पूरी तरह से अटेंड करिएगा और पहले ही कोर्स से आपको रिजल्ट मिलना शुरू हो जाएगा। ये कोर्स कुछ इस तरह से नहीं होगा कि मैं भी आपको 10 पॉइंट बता दूं कि आप एटीट्यूड बढ़िया रखिए, डिसीजन लीजिए, कमिटेड रहिए और क्या कहते हैं मोटिवेटेड रहिए, काम करिए और आपको पैसा मिल जाएगा। ये बातें तो आपने बहुत सुन ली हैं। मैं कुछ विशेष देने जा रहा हूं क्योंकि इन बातों से कुछ हुआ नहीं, जो कुछ होगा वो कुछ विशेष चीजों से ही होगा। ये इसलिए फ्री है कि मुझे भी बहुत कुछ चीजें यूनिवर्स से बगैर किसी कीमत चुकाए हुए मिली हैं, तो मैं भी आपको देना चाहता हूं। इस पर सवाल मत पूछिएगा इससे ज्यादा। सवाल उठता है कि कौन से प्रिंसिपल की बात मैं कर रहा हूं। जब आपने देखा है, पोस्टर देखा है, तो मैं बात कर रहा हूं मोनिस्टिक प्रिंसिपल की, जिसे पूरे वर्ल्ड में 200 सालों से अपनाया जा रहा है साइकोलॉजिस्ट, साइंटिस्ट और कुछ विशेष लोगों के द्वारा। इसका इसका जन्म कहाँ हुआ, ये कैसे काम करता है, इसे मैं आने वाली वीडियोस में या लेक्चर में आपके साथ शेयर करूंगा। मोनिस्टिक अप्रोच को अब नेचुरली आप डालेंगे गूगल पर तो वहां एक ही चीज मिलेगी, one for all and all for one. यानी कि कोई एक ऐसा सबस्टांस है हमारे यूनिवर्स से, यूनिवर्स में, जिससे सब कुछ बनता है और जो हर एक चीज में होता है। तो अब इससे आप जोड़ सकते हैं कि ये तो आप बहुत दिनों से पढ़ते भी आ रहे हैं। कुछ रूल्स भी हैं, आपको जब भी लगे कि ये वर्कशॉप आपके लिए अच्छी नहीं है, आप छोड़ दीजिएगा, क्योंकि आपके पहले से बहुत सारे बिलीफ भी बने होंगे जिनकी वजह से ये पैसा नहीं आ रहा। मैं भी ये भी याद दिला देता हूं, उन बिलीफ्स को भी मुझे बदलना होगा। और अगर आप मेरा साथ देंगे, 50% मेरा रोल रहेगा, 50 आपका रहेगा इस कोर्स को पूरा करने में। मैं अपना बेस्ट दूंगा, आप भी बेस्ट लेंगे।
कुछ चीजें जो मैं यहां पर बता रहा हूंगा वो नोट करने लायक होंगी, तो आप एक बार, दो बार, तीन बार वीडियोस को सुनकर अपने नोट्स बनाते रहिएगा। ये भी हो सकता है कि इन सोलह सत्रह लेक्चर्स के बाद में आपका एक कोर्स ही तैयार हो जाए और आप एक ट्रेनिंग शुरू कर सकते हैं, क्योंकि ये पूरी तरह से आपको दिया जाएगा प्रैक्टिकली। और आज हमें ऐसे ही ट्रेनर की जरूरत पड़ रही है जो हमें प्रैक्टिकल अप्रोच सिखाए, ना कि फिलोसॉफिकल। मैं आपको भी यही कहूंगा, पैसे के बारे में आपकी बहुत सारी फिलोसफीज हो सकती हैं, बहुत सारे सिद्धांत हो सकते हैं, उससे बेहतर है कि आप प्रैक्टिकली इस पैसे को कमा लें। कहाँ से आता है, क्यों नहीं आता है, ये सब चीजें तो मैं भी बता रहा हूँगा, पर मैं एक एक चीज को ठीक भी कर रहा हूँगा। पैसे के लिए आपके बिलीफ कैसे हैं, क्या है, ये सब मैं आपके साथ शेयर करता रहूंगा। क्यों हम लोग पैसे को कई बार दिल से और इंटरनल भाव से हेट करते हैं जब किसी के लिए काम करते हैं। अगर मैं आपसे एक, से, एक सवाल पूछूं, आप कार कैसे चलाते हैं, तो आप कहेंगे एक तरीका होता है, उसे फॉलो करना होता है। आप खाना कैसे बनाते हैं, कोई भी रेसिपी, आपका जवाब होगा एक तरीका होता है, उसे फॉलो करते हैं। आप चाय कैसे बनाते हैं, एक तरीका होता है, उसे फॉलो करते हैं। आप चेस, क्रिकेट, हॉकी, फुटबॉल कैसे खेलते हैं, एक तरीका होता है, उसे फॉलो करते हैं। आप अपना कंप्यूटर कैसे चलाते हैं, एक तरीका होता है, हम उसे फॉलो करते हैं। और अगर मैं सवाल पूछूं, आप अमीर कैसे बनते हैं, क्या यहां पर भी एक जवाब होगा, एक तरीका होता है, उसे फॉलो करते हैं? तो मेरा सवाल भी होगा, वो क्या तरीका है और कब से आप उसे फॉलो कर रहे हैं? तो आज मैं उसी की बात कर रहा हूं। पूरे वर्कशॉप का अगले पंद्रह, सोलह, सत्रह वर्कशॉप जो मैं आपको दे रहा हूंगा इस टॉपिक पर, उसका जिस्ट आपको मिल चुका है। देयर आर सर्टेन वेज, जिस तरह से दो और दो चार हो जाते हैं और ये कंफर्म्ड है, उसी तरह से there is a formula of getting rich जो आपको मिडिल क्लास से मनी क्लास की तरफ ले जा सकता है। सीखना चाहेंगे? निश्चित रूप से आपका जवाब होगा हाँ। और अगर ना आ रहा है तो वो क्यों आ रहा है मैं बताता हूं। यद्यपि हम सबको पैसे की जरूरत है, और मैंने ऐसा कोई अमीर व्यक्ति नहीं देखा जिसके पास करोड़ों नहीं अरबों रुपए हैं और वो ये कह दे मुझे और पैसे की आवश्यकता नहीं है। पर मैंने ऐसे बहुत सारे ब्रोक यानी कि कंगाल लोग देखे हैं जो बहुत गुस्सा कर लेते हैं कि पैसे की बात कर रहे हो, I don't need money.
कमाल की बात तो यह है कि जब हम पैसे की बात करते हैं तो एक कंटेम्प्ट हमारे अंदर से आने लगता है, एक डिसरेस्पेक्ट हमारे अंदर से आने लगती है। मैंने ये पोस्टर जैसे ही यूट्यूब पर प्रमोट किया, कैन यू बिलीव के पहले पांच लोगों में से एक ने डिसलाइक भी कर दिया बगैर मुझे सुने। बेसिकली उन्होंने मुझे नहीं किया डिसलाइक, मैं दिल से बता रहा हूं, उन्होंने खुद को उस लायक नहीं समझा कि मैं इस टॉपिक को देख पाऊं। इस वक्त जब आप मेरे इस वर्कशॉप को देख रहे हैं, आपके पास अनगिनत थॉट चल रहे हैं और उनमें से कई थॉट ये कहेंगे छोड़ो ना, कुछ और देखते हैं। उनमें से कई ये भी कहेंगे चलो सीखते हैं। उनमें से कई ये भी कहेंगे कुछ नहीं होगा। उनमें से कई ये भी कहेंगे कि हो जाएगा। आपके मस्तिष्क में चलते हुए इस अप्रोर को, इस शोर शराबे को एक सभ्यता में मिटोटी कहा जाता है। स्पेलिंग है M I T O T E. इसका मतलब यह है कि जब हमारे माइंड में एक पार्ट बोलता है और दूसरा सुनता है, यहां तक कोई प्रॉब्लम नहीं। प्रॉब्लम तब होती है जब हमारे दिमाग में, हमारे मस्तिष्क में एक नहीं हजार आवाजें आने लगती हैं और आप सुनते हैं और आपको यही नहीं पता होता कि ये वाली आवाज ठीक है या ये वाली ठीक है। और आप उस मंडी की तरह, उस बाजार की तरह समझ सकते हैं जहां पर शोर शराबा चलता है, जहां पर लेन देनदारी चलती है, जहां पर बोली लगाई जाती है। आपकी कुछ समझ में नहीं आता कि इस बाजार में बिक क्या रहा है। लोग एक तरफ छीना झपटी करते हैं, बार्टरिंग चलती रहती है। यही बिल्कुल आपके साथ होता है। और इस मिटोटी की वजह से, इस अप्रोर की वजह से, इस शोर शराबे की वजह से हम पूरी उम्र गुजार देते हैं कि हमें क्या सुनना था और हमें क्या सुनना नहीं था। इसी सुनने को पैसा कमाने से पहले, अमीर बनने से पहले आपको अपने मस्तिष्क में जाना होगा और आज एक आवाज डालनी होगी पहले लेक्चर में। पहले लेक्चर का काम होगा कि आप अपने मस्तिष्क में एक आवाज को प्लांट करेंगे, लेकिन वो आवाज क्या होगी, उसे प्लांट क्यों करेंगे, उसके लिए क्या आप तर्क या रीजनिंग चाहते हैं? तो मेरे पास सब कुछ है, मैं आपको देना चाहता हूं।
जो आपके अंदर माइंड में ये अप्रोच चल रही है, ये आपकी एक चीज को मारती है, उसका नाम है आपकी डिजर्वेंस। आपके गांव में, आपके परिवार में, आपके रिलेटिव्स अगर बचपन में आपको एक आदमी ये कहने लगे आपको आप बहुत अच्छे बच्चे हैं और दूसरा कहने लगे आप बड़े खराब हैं, टीचर एक सब्जेक्ट का टीचर कहता है कि आप बहुत खराब बच्चे हैं, एक कह रहा है कि आप ठीक हैं, एक कह रहा है बहुत अच्छे हैं, एक फिर कह रहा है आप बहुत खराब हैं, आपकी मानसिक दशा क्या होगी? आप पूरी तरह से कंफ्यूजन में होंगे और आप किसी भी चीज पर कंसंट्रेट नहीं कर पाएंगे। और जब आप अपने जीवन में आगे बढ़ रहे होंगे, ऐसी ही आवाजें आज आपके लाइफ में चल रही हैं। जब आप आगे बढ़ रहे हैं और जब धन की बात आती है तो वहां पर कितनी आवाजें आपके पास पड़ी हैं शायद आप जानते नहीं। आज आप एक डिसाइड करिएगा, एक डिसीजन लीजिएगा कि अगर अमीर बनने का कोई रास्ता है और वो रास्ता अगर यहां पर आपको मित्र भाव से जस्ट एज अ फ्रेंड मैं आपको दे रहा हूं तो उसे लेकर जाइएगा, या फिर डिसाइड कर लीजिएगा कि नहीं लेना है, बिकॉज लाइफ पहले से बेहतर चल रही है और मैं दोनों ही तरह से आपकी रिस्पेक्ट करूंगा। आप देखना चाहते हैं इस प्रोग्राम को देखिए, नहीं देखना चाहते हैं मत देखिएगा। मैं तो ये भी नहीं कहूंगा कि अगर आपको पसंद आए तो इसे शेयर करिएगा, लाइक करिएगा, ये आपके ऊपर है। मैं ये मानता हूं कि मेरा और आपका मिलना इस शाम को ये मात्र एक चांस नहीं है, ये एक चॉइस है। आपके मस्तिष्क में कहीं ना कहीं कोई ना कोई ड्रीम भाग चल रहा है और वो शायद इस लेक्चर से पूरा हो जाएगा, पैसा कमाने का, आगे बढ़ने का, अपने आप को एक्सप्रेस करने का। लेकिन प्रॉब्लम एक ही है कि मस्तिष्क के अंदर चलता हुआ शोर शराबा आपको कई बार कहेगा छोड़ो ना, और आप जैसे बाकी चीजों को सुनते जा रहे हैं, ये कर लो, ये ना करो, ये कर लो, ये करना करो। जब आप कहते हैं कि ये मेरा डिसीजन था, मैं बताना चाहता हूं आपका रेयरली कोई कोई डिसीजन आपकी लाइफ में होता है। कई बार एक भी डिसीजन हमारी लाइफ में नहीं होता, हमारे अंदर की इंस्टिंक्ट पर होता है, जो हमारे अंदर आवाजें चल रही होती हैं और उन आवाजों से जो हमारी फीलिंग बनती है, बस वही डिसीजन हम लेते हैं। कोई डिसीजन हमारा होता ही नहीं, ये इस शोर शराबे का डिसीजन होता है। इसलिए मैं आपके साथ चाहता हूं कि इस डिसीजन को आज पूरा कर लें। जब भी आपको लगे कि मेरी टॉक आपके लिए नहीं है, आप इसे छोड़ सकते हैं।
मैं अपना कोर्स पूरा करूंगा। और मैं ये मानता हूं कि एक व्यक्ति भी अपने पुराने बिलीफ को छोड़कर, अपने पुराने एक्शंस को छोड़कर, अपने पुराने तरीकों को छोड़कर नए तरीके, नए बिलीफ और नई मंजिलों को अगर पा लेता है एक भी व्यक्ति, तो मेरा इस प्रोग्राम को देना भी सफल हो जाता है और मेरा यहां आना भी सफल हो जाता है। तो याद रखिएगा, वो आप ही हैं जिसके लिए मैं बोल रहा हूं। सबसे पहली बात आती है कि लोग क्यों नहीं बात करना चाहते हैं पैसे की। बहुत सारे लोग, मैं कई बार अपनी वर्कशॉप में देखता हूं, कई बार मैं पर्सनल काउंसलिंग में देखता हूं, जब मैं उनसे पैसे की बात करता हूं तो वो कई बार लड़ने लगते हैं, आई डोंट नीड मनी, मत करो पैसे की बात। और ये वही लोग होते हैं जिन्हें सबसे ज्यादा जरूरत होती है, और वो ये मानते हैं कि उनके लिए पैसा इंपॉर्टेंट नहीं है। सेंटेंस भी पढ़ा होता है, ग्रुप डिस्कशन भी किए होते हैं, मनी इज नॉट एवरीथिंग। बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, money is not everything but money is something, और वो something they are very important. मैं बताता हूं पैसे के लिए लोगों का बिलीफ क्यों खत्म हो जाता है, पैसे के लिए रिश्ता क्यों टूटा हुआ लोगों का। 25-30 सालों का जो मेरा अनुभव है लोगों के साथ बात करने का, और इवन मेरा अपना, आई एम 61 और मैंने उम्र एक बड़े एक हिस्सा सिर्फ पैसा कैसे कमाया जाता है इसी में ही लगा दिया, और अनलिमिटेड फेलियर भी मिले, सक्सेस भी मिली, और उन्हीं का आज मैं एक कोर्स बनाकर आपको दे रहा हूं। पहली चीज है आपकी रॉन्ग प्रोग्रामिंग। बचपन में आप जिस जगह पर रहते हैं उस एनवायरनमेंट को हम लोकल मॉडल एक्सेलेंस कहते हैं, और अधिकांश सोसाइटीज में जिस समाज में हम जीते हैं, रेयरली वहां पर पैसे को इज्जत दी जाती है। अगर आप मिडिल क्लास फैमिली की या उस कॉलोनी में या उस एनवायरनमेंट में रहते हैं तो आपके पास अनलिमिटेड ऐसी बातें पड़ी हैं जब लोग आपस में बात कर रहे थे और आप छोटे बच्चे थे और आपने पैसे के प्रति बहुत सारी ऐसी बातें सुनी जो पॉजिटिव नहीं थी। देखो जी, फला आदमी के पास पैसा आ गया, उसके बच्चे बिगड़ गए, और तब से हमने पैसे वाले लोगों को नफरत ही करना शुरू कर दिया। फिल्में भी ऐसी बनने लगी, और जहां पर हमें गरीब आदमी की कहानियां सुनाने में मजा आने लगा, सुनने में मजा आने लगा, हमारी प्रोग्रामिंग होने लगी कि हम भी वैसे ही हो जाएं, क्योंकि हमें उसी मॉडल से एक्सेलेंस मिलनी थी, और वो डीप प्रोग्रामिंग हमारी हो गई। यह है पहली चीज।
दूसरी चीज ये है कि आप बार-बार पैसा कमाते हुए फेल हुए हैं और अब आप नए तरीके से पैसा नहीं कमाना चाहते, क्योंकि आपको डर लगता है कि अगर मैं फेल हो जाऊंगा तो मैं कैसे अपनी फेस सेविंग करूंगा, अपने चेहरे को कैसे छुपाऊंगा। और हम अपने चेहरे को हमेशा छुपाते रहते हैं रियलिटी से, वास्तविकता से। ये दूसरा रीजन हो सकता है। तीसरा, इससे भी बड़ा रीजन है फ्रेंड्स, जब भी अब आपके पास पैसा आएगा, पैसे की सफलता आएगी, आप हमेशा एक बर्डन को महसूस करेंगे। और अगर वो बर्डन ज्यादा आपने अभी से देख लिया तो आपका माइंड आपको कहेगा छोड़ो, इस पैसे को क्या करेंगे लेकर, बिकॉज इट इज बर्डनसम। याद रखिएगा, असफलता का डर नहीं है लोगों को, सफलता का डर है। अगर आप सफल हो गए तो, कई बार मैं लोगों से कहता हूं, पूछता भी हूं, मेरी वर्कशॉप्स में हजारों वर्कशॉप दी है मैंने, लाखों लोगों के साथ इंटरेक्ट किया है इन 30 सालों में, और मैं कई बार धीरे से पूछता हूं, अगर आपके पास 100 करोड़ आ जाए कल, हाउ विल यू फील? और जानते हो क्या होता है? एक बार वो खुश होते हैं, मैं धीरे से पूछता हूं, will you feel good? And suddenly उनके अंदर एक सिरहन आती है, नो सर, कैसे संभालेंगे, इतना नहीं, थोड़ा कम कर लो सर इसको। Means you are not deserving yourself for big money, because आप सक्सेस से डरते हैं। और इससे भी बड़ा कारण है कि कई बार हम अपनी मिजरीज के साथ एक अग्रीमेंट कर लेते हैं। जो हमारे पास संकट चल रहे हैं, जो हमारी मिजरीज चल रही हैं, जो हमारा नर्क हमारे साथ चल रहा है, उसके साथ हम एक अग्रीमेंट तैयार कर लेते हैं। समझौता तो ये भी होता है कि जिसको हम कॉम्प्रोमाइज कहते हैं, पर कॉम्प्रोमाइज से एक बेहतर वर्ड लीजिएगा, बेहतर वर्ड लीजिएगा, जिसे हम अग्रीमेंट कहते हैं। एक हम अग्रीमेंट क्रिएट कर लेते हैं कि चलो इसी मिजरी के साथ, इसी आई मीन संकट के साथ हम जीना सीख लेते हैं। और जब हमारे पास ये पैटर्न आने लगते हैं तो फिर हम ये कहते हैं no, I don't need money. और यही कारण है कि आज हमारी सोसाइटी में, ध्यान से सुनिएगा, अगर किसी एनर्जी को सबसे ज्यादा पब्लिकली ब्लेम किया जाता है बातों के बीच में, तो वो धन है। जिस एनर्जी को सबसे ज्यादा ब्लेम किया जाता है वो धन है।
और यही कारण है कि हमारा पैसे के साथ रिश्ता खराब हो जाता है। और जिस चीज के साथ आपका रिश्ता खराब हो जाता है, जब मैं आपको मोनिस्टिक प्रिंसिपल्स को गहराई के साथ पढ़ाऊंगा अब से 3 या 4 वीडियोस के बाद, तब आप पाएंगे कि कितना बड़ा हम नुकसान कर लेते हैं। मैं आपसे एक बात करता हूं, छोड़ दीजिए पैसे को एक पल के लिए, एक तरफ रख दीजिएगा, धन की बात नहीं करते हैं, क्योंकि धन की बात करना कई बार ऐसा लगता है ये सेल्फिश है, कई बार ऐसा लगता है ये पॉसिबल नहीं है, कई बार ऐसा लगता है नहीं नहीं इसके अलावा बहुत सारी चीजें मेरे लिए इंपॉर्टेंट हैं। थोड़ी देर के लिए धन को अलग ही रख देते हैं। और मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं, इस सवाल का जवाब भी मैं ही दे दूंगा, क्योंकि मैं आपके साथ इस मित्र भाव से जुड़ा हुआ हूं। आप भी थोड़ा खाली होकर बैठिएगा, क्योंकि अगर आपने कोई भी दीवार खड़ी कर ली तो मिलना तो कुछ भी नहीं है, लेकिन दीवार तोड़कर बात करोगे तो शायद आपके लिए, आपके परिवार के लिए कुछ बेहतर होने जा रहा है। पैसे को एक मिनट के लिए अलग रखिए और मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं फ्रेंड्स। सवाल यह है कि जब आप जिंदा हैं, जब आप एक मनुष्य की जिंदगी जी रहे हैं, इस वक्त कोई भी आपकी उम्र है, कोई भी आपकी सभ्यता है, कोई भी आपकी संस्कृति है, कोई भी आपकी जाति है, कोई भी आपका धर्म है, कोई भी आपका जेंडर है, कुछ भी आपकी एजुकेशन है, व्हाट इज योर राइट? आपका क्या अधिकार है इस यूनिवर्स में? आप किस अधिकार को जी रहे हैं? आप यहां पर आए हैं, you are a child of this universe, तो आपका कोई राइट होगा। जिस तरह से आपका एक राइट है आपकी फैमिली में, आपका हिस्सा बनता है आपके मकान में, हिस्सा बनता है फादर की प्रॉपर्टी में, ऐसा ही तो आपका कुछ ना कुछ राइट है ना इस, इस यूनिवर्स में। मुझे बता सकते हैं वो राइट क्या है, क्या अधिकार है आपका? जब तक आप ढूंढे चलो तब तक मैं ही बता देता हूं। आपका एक जन्मजात अधिकार है इस यूनिवर्स में अपना स्पेस क्रिएट करने का, और आपका अधिकार है कि आपके पास स्वतंत्र रूप से बगैर बाधा के वो सब चीजें आपको मिलती रहे जिनकी आपको जरूरत है। फिर सुनिएगा, इस यूनिवर्स में जब आप एक मनुष्य की तरह जी रहे हैं, किसी धर्म, संस्कृति, जाति को लेकर, जेंडर, उम्र, एजुकेशन को लेकर, तो आपका राइट है, आपका अधिकार है इस यूनिवर्स में, और इस अधिकार को क्लेम करना है आपको। और अधिकार है कि आपके पास स्वतंत्र रूप से बगैर किसी बाधा के वो सारी चीजें आपको मिलती रहें जिनकी आपको आवश्यकता है। आपके जीवन में जिन जिन चीजों की आपको आवश्यकता है वो सब मिलती रहें, ये आपका अधिकार है। लेकिन यहां पर इस सेंटेंस को बोलते हुए एक शब्द आया है, वो है जीवन। यानी कि आपको जीवन में वो सारी चीजें मिलती रहें बगैर बाधा के, स्वतंत्र रूप से जिनकी आपको आवश्यकता है। तो सवाल उठता है कि जीवन क्या है? What is life? Life क्या है? ये कॉन्सेप्ट मात्र है हम, हम लोगों के लिए। और जब हम जीवन की बात करते हैं तो आपके पास तीन फंडामेंटल, तीन फंडामेंटल पार्ट हैं जिन्हें आप कभी भी नकार नहीं सकते। एक है आपकी बॉडी, आपका शरीर, आपकी फिजिकल लाइफ। दूसरा है आपका माइंड, आपकी मेंटल लाइफ। और तीसरा है आपका सोल, या फिर आप कहें स्पिरिचुअल लाइफ। यद्यपि स्पिरिचुअल लाइफ को लेकर हमने बहुत सारे अर्थ और अनर्थ कर रखे हैं, अर्थ भी हमारे साथ हैं इसके और अनर्थ भी बहुत हैं। इस शब्द को हमने सबसे ज्यादा डिस्टोर्ट किया है। मिसयूज तो मैं नहीं कहूंगा, पर हमने इसको डिस्टोर्ट यानी कि इसका मीनिंग अदली बदली किया हुआ है। अगर आप ये मानते हैं कि हाँ, ये जीवन में तीनों चीजें चाहिए, तो इन चीजों को पूरा करने के लिए इन तीनों लाइफ में इन तीनों पार्ट्स को जिन चीजों की आवश्यकता है उसकी स्वतंत्र रूप से आपके पास डिलीवरी आती रहे और वो कंटिन्यूअसली आती रहे, स्वतंत्र भाव से आती रहे, तो ये तो आपका अधिकार हुआ। तो इसका मतलब हुआ है कि जो आपकी फिजिकल नीड है उसमें एक अच्छा हाइजीनिक खाना है आपका और आपके परिवार का। यस और नो? आप कहेंगे हाँ। निश्चित रूप से मकान भी जरूरी है, वाहन भी जरूरी है, निश्चित रूप से आपको वार्म ड्रेसेस भी जरूरी है, आपको एक बेहतर एनवायरनमेंट भी जरूरी है। इसके लिए क्या आपको धन नहीं चाहिए? पर आप कह सकते हैं कि नहीं नहीं, I don't care for the physical enjoyment. पता है ये बिलीफ आपका नहीं है, ये आपके ऊपर थोपा गया है, ये हम पे थोपा गया बिलीफ है कि जब हम शारीरिक रूप से अपने आप को विक्टिमाइज करेंगे तो हमें ईश्वर मिलेंगे, भगवान मिलेंगे।
याद रखिएगा, जब हम शरीर की बात करते हैं, मन की बात करते हैं और स्पिरिचुअल सोल या हार्ट की बात करते हैं, इनमें कोई भी ऐसा नहीं है कि ये उससे कम है। आप ये नहीं कह सकते कि आपको बॉडी को विक्टिमाइज करना है, माइंड को और सोल को ऊपर रखना है। अगर ये कॉम्बिनेशन आपका है तो ये सिर्फ आपके ऊपर थोपा गया बिलीफ है, ये कहीं लिखा नहीं गया। मैं उपनिषद पढ़ता हूं, वहां पर भी पूरे के पूरा एक टॉपिक 40 से 50 पेज का सिर्फ धन का आह्वान करने के लिए है। उन्होंने कभी ये नहीं कहा कि आप धन का आह्वान मत करिए। कई बार हमने कुछ चीजों को डिस्टोर्ट कर रखा है। अगर आप ये कहते हैं नहीं नहीं मैं बॉडी को खूब एंजॉय कराना चाहता हूं, लेकिन माइंड को, माइंड मेरे लिए सेकेंडरी है, वो भी सेकेंडरी नहीं है, वो भी प्राइमरी है। और अगर आप ये कहते हैं कि सोल मेरे लिए प्राइमरी नहीं है, वो सेकेंडरी, वो भी नहीं है। ये तीनों प्राइमरी हैं और इन तीनों को आपको बराबर वैल्यू देनी होगी। अगर इस बात पर आप यकीन करते हैं तो यहां से आगे मैं आपके साथ चल रहा हूं। आपके और आपके परिवार की फिजिकल नीड ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में जब आप मुझे सुन रहे हैं, बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड और बहुत कॉम्प्लेक्स हो चुकी है। कोई भी चीज गेन करने के लिए आप सुबह उठते हैं और आपको मालूम है कि अब कितना खर्च होने जा रहा है सिर्फ फिजिकल नीड्स को पूरा करने के लिए, आपको अपनी बॉडी को मेंटेन करने के लिए, अच्छा खाना खाने के लिए और परिवार को देने के लिए। और जब ये नीड पूरी हो जाती है, इसके बाद आपके पास दूसरी नीड साथ ही चलती रहती है। बाद तो नहीं कहेंगे जो मॉडल दे रखे हैं कि इसके बाद दूसरी नीड शुरू होती है, नहीं, ये तीनों नीड साथ चलती हैं। दूसरी नीड हमारी होती है कि हम अपने मेंटल नीड्स को पूरा करना चाहते हैं, हम बेहतर लोगों के साथ बैठना चाहते हैं और उतना समय निकालना चाहते हैं। और वो कब निकलेगा? जब आप पहले से फ्री होंगे, स्वतंत्रता होगी आपके पास बैठने की और उस स्टैंडर्ड के लोगों तक पहुंचने की भी। वहां पर भी तो पैसा चाहिए आपको अच्छी किताबें पढ़ने के लिए, और वो किताबों का समय जो आपको चाहिए वो भी पैसे से ही आएगा। बहुत सारी खूबसूरत चीजें देखने का मन का करता है, घूमना, चीजों को देखना, लाइब्रेरी में बैठना, अच्छे खूबसूरत लोगों के बीच में रहना, ये हमारी मेंटल नीड है। अगर आप इसे भी मार रहे हैं तो फिर आप फ्री और अनरेस्ट्रिक्टेड चीजों को कहां पा रहे हैं? ये भी तो आपकी डिमांड है, ये भी तो आपका राइट है। आप इस राइट को क्यों नहीं क्लेम करते हैं?
लेकिन आप कह सकते हैं नहीं नहीं मुझे तो यही बताया गया है। कभी अपनी बात सुनिएगा। You want to sit along the lake, you want to listen to the wonderful music, आप अटेंड करना चाहते हैं खूबसूरत वर्कशॉप्स, आप अटेंड करना चाहते हैं खूबसूरत टॉक्स, आप पढ़ना चाहते हैं खूबसूरत बुक्स, आप क्रिएट करना चाहते हैं बहुत सारी किताबें, आप लिखने चाहते हैं अच्छी अच्छी पोएम्स। ये आपके अंदर छुपा पड़ा है। लेकिन याद रखिएगा, ये आपको कई बार इस नीड को मारना पड़ता है। तीसरी नीड, जिसको आप सोल कहते हैं, जिसे आप हार्ट कहते हैं, and that depend and that defines always love. ये हमेशा प्यार को परिभाषित करती है। जब आप एक बाप होते हैं और अपने बच्चों के लिए कुछ करते हैं, याद रखिएगा ये स्पिरिचुअल नीड है। सिर्फ स्पिरिचुअल नीड ये नहीं है कि हम कपड़े उतार कर बर्फ के जगह पर बैठकर सिर्फ चुपचाप बैठकर ध्यान लगाते रहें। कभी मुझे मौका मिलेगा भक्ति पथ को बताने का या गृहस्थी पथ को बताने का, तो मैं वो भी बताऊंगा। लेकिन जब आप इस जीवन को इस वक्त जी रहे हैं और इस व-, इस वीडियो को सुन रहे हैं, तो सोल का मतलब है when you are distributing your love, जब आप बांट रहे हैं अपना प्यार। और याद रखिएगा, एक सेंटेंस लिख लीजिएगा जीवन में, और ये सेंटेंस आपकी लाइफ को बदल सकता है। In poverty love is a denied expression. जब गरीबी होती है, आपका प्यार का जो प्रदर्शन है वो पूरी तरह से मर जाता है। आज आप जी रहे हैं, many of your friends need money from you, your children, your family, as a brother, as a citizen of the country. आपको ऐसी बहुत सारी चीजें करने का मन करता है जो आप दुनिया के लिए, लोगों के लिए करें, और वो तभी कर सकते हैं जब आपके पास धन होगा। और जब आपके पास धन होगा, जब आपके पास रिचेज होंगे, जब आपके पास पैसा होगा, then you can express your love. Otherwise you are killing your soul. याद रखिएगा, इसलिए बेहद बेहद जरूरी है आपके लिए कि आप अपनी फिजिकल लाइफ, मेंटल लाइफ और जो आपकी स्पिरिचुअल लाइफ है, उन तीनों को एक बेहतर लेवल पर ले जाने के लिए धन को कमाएं।
हो सकता है आपने बहुत धन की बुराइयाँ सुनी हो और उन बुराइयों को बहुत ही बढ़ा चढ़ाकर बताया गया हो। कुछ कहानियाँ ऐसी हमारे हमारे दिमाग में डाल दी गई हैं। मिडिल क्लास फैमिली की किताबें भी सिर्फ गरीबी से शुरू होती है। एक गरीब बच्चा था, एक गरीब किसान था, एक गरीब ब्राह्मण था, और हमेशा उन्हीं को हमने इतना ग्लोरीफाई कर दिया कि वो दिमाग में बैठ गया कि गरीब होने से ही हमें शायद वो सिंपैथी या सिग्निफिकेंस मिलेगी। और यही प्रोग्रामिंग आज तक हम जी रहे हैं, उन्हीं मिजरीज को जी रहे हैं। मैं आपको एक चीज बताता हूं, जब आप नेचर में रहते हैं, आप नेचर के तरीके को देखिएगा। इस वक्त आप चारों तरफ देखिएगा, जब आप इस वीडियो को देख रहे हैं और आप नेचर को देखिएगा, खिड़की के बाहर देखिएगा, बाहर जाकर देखिएगा, how nature is living, nature किस तरह से जी रही है। और वहाँ पर आपको दो ही चीजें मिलेंगी, उन दो चीजों को नोट कर लीजिएगा। पहली है एनलार्जमेंट और एडवांसमेंट या ग्रोथ या development. Nature always develops, it grows, it advances, ये हमेशा बढ़ती है। और उसी बढ़ोतरी में दूसरी चीज है इट एक्सप्रेसेस, ये अपना प्रदर्शन करती है अपनी खुशी का, जिसे आप पसंद करते हैं। जब आप खिलते हुए फूल को देखते हैं, जब आप उगते हुए पौधे को देखते हैं, जब आप पकते हुए फल को देखते हैं, these are the expressions of the nature. और याद रखिएगा, जब आप नेचर को छोड़कर मनुष्य पर आते हैं, यही दो चीज आप चाहते हैं। You want to grow, you want to enlarge, you want to advance. आप बढ़ना चाहते हैं, आप ग्रो करना चाहते हैं, आप और बढ़ोतरी करना चाहते हैं अपने जीवन में, मेंटली, फिजिकली और स्पिरिचुअली भी। और दूसरी चीज है, जब आप यहां पर ग्रो कर रहे होंगे, आप एक्सप्रेस करना चाहते हैं, आप अपने आप को एक्सप्रेस करना चाहते हैं, आप अपनी पहचान को एक्सप्रेस करना चाहते हैं, आप अपने होने को एक्सप्रेस करना चाहते हैं, आप अपने बीइंग को, होने को दिखाना चाहते हैं दुनिया को, देखिए मैं हूँ। और जब आप ऐसा नहीं कर पाते हैं तो आप नेगेटिव चीजों के द्वारा इसे प्रदर्शित करते हैं, किसी लत के द्वारा, किसी झगड़े के द्वारा, किसी मारपीट के द्वारा, किसी गलत आदत के द्वारा। एक्सप्रेस आप फिर भी करते हैं, पर वो एडवांसमेंट नहीं है।
याद रखिएगा, जब आप इन दोनों कामों को पॉजिटिवली करना चाहते हैं तो आपको सिर्फ एक चीज की जरूरत पड़ती है। बहुत सारी चीजों में से आप एक विशेष चीज की भी जरूरत पड़ती है, मैं ये कहूंगा, और उसका नाम है पैसा, धन। तो इसे नेग्लेक्ट ना करें, क्योंकि जैसे ही आप धन कमाते हैं आप नेचुरल होते हैं। Listen to me now, when you are making money you are becoming natural, you are synchronizing with the nature, क्योंकि उस समय आप नेचर को सिंक्रोनाइज कर रहे हैं। मोनेस्टिक रूल को बता रहा हूं मैं आपको, जिसको बाद में आपका गॉड का नाम मैं कैसे बताऊंगा वो सब कुछ समझाने जा रहा हूं इसी कोर्स में। तो याद रखिएगा, और जब आप ऐसा नहीं करते हैं, ग्रो नहीं कर रहे हैं और अपने आप को एक्सप्रेस नहीं कर रहे हैं, आपका एक्सप्रेशन कब आएगा? आप किसी झील के किनारे बैठकर गाना गाना चाहते हैं पर वक्त नहीं है आपके पास। क्यों नहीं है वक्त? क्योंकि आप पैसा कमाना चाहते हैं, और पैसा कमाते कमाते जब आप पैसा भी कमाने के लिए जा रहे हैं तब भी पैसे की बुराई करते हैं। कमाल की बात तो ये है, you are not expressing yourself in your relationship, you are not expressing yourself in your friendship, you are not expressing yourself as a human being. You want to gift many things to many people, you want to live your different life, because उससे आपको एक्सप्रेशन मिलता है। और जब ये एक्सप्रेशन नहीं होता, लिसन टू मी, ये डी एक्सप्रेशन हो जाता है, जिसे हम डिप्रेशन कहते हैं। आज आप किसी भी मेडिकल डॉक्टर से पूछिएगा, जिन्होंने मेडिकल प्रैक्टिस करते करते थोड़ी सी काउंसलिंग भी की है लोगों की, उनसे मिलिएगा, मैं मिला हूं। 10 में से 9 लोगों की बीमारियां इसलिए हैं कि वो फाइनेंशियली ठीक नहीं है। 10 में से लो, 9 लोग इसलिए बीमार हैं because they are not financially okay. 10 में से 9 रिश्ते इसलिए टूट रहे हैं बिकॉज पैसे की प्रॉब्लम है। 10 में से 9 लोग इसलिए लतों में हैं क्योंकि पैसे की प्रॉब्लम है। और पावर गेम के जितने आप समझ सकते हैं कि चारों तरफ जितना भी क्राइम है उसमें से 95 टू 98% क्राइम सिर्फ और सिर्फ फियर ऑफ पॉवर्टी का है। जब हम धन को कमाना नहीं चाहते बल्कि छीनना चाहते हैं, बचाने में, लूटने में। याद रखिएगा, अधिकांश क्राइम, अधिकांश ब्रोकन रिलेशनशिप, अधिकांश डिप्रेशन, अधिकांश एंग्जाइटी और अधिकांश बीमारियों की जड़ सिर्फ पैसे की कमी है। और जब आप इन चीजों को जी रहे हैं तो आप नेचुरल नहीं हैं, आप नॉर्मल नहीं हैं। जब आपके पास पैसा आ रहा है आप नेचुरल हैं। You are friend with the nature and the nature is friend with you. उस समय समझ लीजिए कि पूरी नेचर आपके लिए इसलिए खुश हो रही है because the nature has got one friend in form of you.
and it becomes your right. So आज आप सोच रहे होंगे कि इस लेक्चर में मैंने क्या पाया। इस लेक्चर में अब आपको एक काम करना है। अगर आप मुझसे यहां तक सहमत हैं तो आप एक काम करेंगे। इस वक्त मैं आपको दो या तीन सेंटेंस दूंगा। उन दो या तीन सेंटेंसेस को आप कुछ दिनों तक बार-बार अपने माइंड में बोलते रहेंगे, जब तक कि आपके अंदर का अप्रोर, आपके अंदर का मिटोटी, आपके अंदर का जो शोर शराबा है वो बंद ना हो जाए और वहां ये तीन सेंटेंस ना आ जाए जब तक। सो, पहला जो आज आपका लेक्चर है अमीरी की तरफ जाने का, ना तो मैंने ये बताया कि वो तरीका क्या होगा, उसे तो मैं बताने जा रहा हूं। आपकी सोच क्या होगी मैं ये भी नहीं बताने जा रहा हूं अभी, क्योंकि मैंने आपसे कहा कि you have to be with me for 16 to 17 wonderful lectures. I say you wonderful lectures. मित्र भाव से दे रहा हूं, लेते रहिएगा, मुझ पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। आप इस वीडियो को शेयर करें ना करें, लाइक करें डिसलाइक करें, मुझे एक मा-, एक बात मालूम है कि आपके अंदर बैठा हुआ व्यक्ति, उसे इस चीज की जरूरत थी, तभी वो मुझे इस वक्त तक सुन रहा है। और यहां से मैं इस लेक्चर का क्लाइमैक्स देता हूं। पहला सेंटेंस मैं आपको हिंदी में भी बोलूंगा, इंग्लिश में भी बोलूंगा। अगर इसी वक्त आपके पास पेन पेपर है तो इसे नोटबुक में नोट कर लीजिएगा इन्हीं तीन सेंटेंसेस को या चार सेंटेंसेस को, और इनको दिन भर बोलते रहिएगा, जगह जगह लिख लीजिएगा, जब तक कि ये आपके मेमोरी का इंटीग्रल पार्ट ना हो जाए, जब तक कि ये बाकी शोर शराबे को बंद ना कर दें। दूसरा काम आपको इतना सा करना होगा कि अगर इन सेंटेंसेस को कोई भी निगेट करने के लिए, आपके साथ तर्क करने के लिए तैयार है, तो कृपया इस तर्क से बचिएगा। कुछ नहीं मिलता इस तर्क को करने से। तर्क को करने से, बहस को करने से ना बीमारी ठीक हुई है, ना रिश्ते ठीक होते हैं। तो फिर आप अपने माइंड में एक शोर शराबा और क्यों क्रिएट करना चाहते हैं? मत बताइएगा कि आप इस सेंटेंस को बार-बार पढ़ रहे हैं, पर अपने लिए पढ़िएगा, कंधे सीधे करके बैठिएगा और पहला सेंटेंस मेरे साथ मन ही मन अंदर की आवाज में ऊंचे वॉल्यूम के साथ बोलिएगा और बोलते रहिएगा। अब मैं आपको डिवाइन डिक्लेरेशन दे रहा हूं। इससे पहले कि मैं उन टेक्निक्स को बताऊं जो आपको अमीरी की तरफ ले जाएंगी, उससे पहले मुझे अपनी ग्राउंड तैयार करनी होगी। उस किसान की तरह जो अपने बीज को धरती पर डालने से पहले, ग्राउंड में डालने से पहले, मिट्टी में मिलाने से पहले उस मिट्टी को देखता है, तैयार करता है।
वो किसान जानता है ये एक बीज नहीं है, ये पूरा एक बाग है। यही बेसिकली मोनिस्टिक प्रिंसिपल भी है कि एक बीज को अगर सही ग्राउंड पे डाला जाएगा तो एक पेड़ बनेगा, हजारों बीज आएंगे और हजारों बीज से लाखों पेड़ हो जाएंगे। सो जब मैं ये बीज डाल रहा हूं, इसे मात्र एक सेंटेंस मत मानिएगा, ये गलती मत करिएगा। मैं आपसे फिर मित्र भाव से कह रहा हूं, एक फ्रेंडली वे में कह रहा हूं कि जो मैं अब आपसे कहूंगा ये तो आप पर डिपेंड करता है कि आप उसे कितना फॉलो करेंगे, लेकिन मैं ये कह रहा हूं कि अगर आप 100% फॉलो करेंगे तो रिजल्ट भी 100% आएंगे। पहला सेंटेंस मन ही मन बोलिए, to be rich is my right. अमीर होना मेरा अधिकार है, अमीरी मेरा अधिकार है। बोलिए इसे 3 4 5 बार पूरे वॉल्यूम के साथ बोलिए। वॉल्यूम का मतलब है कि इंटरनल वॉइस आपकी बढ़ जाए और ऐसा लगे कि आपके सारे इंटरनल वॉइस में सिर्फ एक ही वॉइस हर जगह से आपको माइंड में सुनाई दे रही है। To become rich is my right और to be rich is my right. अमीरी मेरा अधिकार है, अमीरी मेरा अधिकार है। और वॉल्यूम को ऊंचा करिए मन ही मन, अमीरी मेरा अधिकार है। क्लेम करिए इस वर्ड को अपने माइंड के अंदर। जैसे एक पंचायत में आदमी खड़ा होकर अपनी बात को कहता है जो उसके दिल में दबी होती है और सब लोग चुप हो जाते हैं, बिल्कुल उसी तरह से आप अपने माइंड की पंचायत में जाइए और अपनी बात को कहिए, अमीरी मेरा अधिकार है। दूसरा बोलिएगा, बढ़ोतरी के लिए और अपने आप को एक्सप्रेस करने के लिए मुझे पैसा चाहिए। For my advancement, for my expression I need money. और एक बार फिर इमेजिन करिए कि हजारों लोग उस पंचायत में आपके माइंड में बैठे हुए हैं और आप वहां पर पूरी तरह से भगवान कृष्ण की तरह खड़े होकर, जिस तरह से गीता में उन्होंने अर्जुन को अपना लेक्चर दिया था, आप उनको दे रहे हैं। क्लेम करिए कि मुझे चाहिए ये। ये क्लेम अगर आज आप करेंगे तो आज 3 या 4 वीडियोस के बाद में जब आप मोनिस्टिक प्रिंसिपल को पढ़ेंगे तो आप चौंक जाएंगे कि आपने कितना बड़ा काम कर दिया। तीसरा बोलिए, बीइंग रिच इज नेचुरल. अमीर होना नेचुरल है, नेचर के साथ है। अमीर होना नेचुरल है, प्राकृतिक है। अमीर होना प्राकृतिक है। और लास्ट सेंटेंस, बोले ना बोले लेकिन इसे समझ लेना, being poor is unnatural, abnormal.
गरीब होना अब नॉर्मल है, असामान्य है और प्रकार, प्राकृतिक के विरुद्ध है और सिनफुल भी है, यानी कि ये पाप से लिप्त भी है। You don't need to get poor. फिर एक बार फिर पहले तीन सेंटेंसेस को मन में दोहराइए मेरे साथ। To be rich is my right. अमीर होना मेरा अधिकार है, अमीरी मेरा अधिकार है। बोलिए इसे मन ही मन, और जब तक बोलते रहिए जब तक ये आवाज आपको, जब कुछ और भी कर रहे हो जब तक ये सुनाई ना देने लगे, इतनी बार इसे मन ही मन बोल, बोलिएगा। For my advancement and expression I need money. अपने आप को एक्सप्रेस करने के लिए, अपने आप को लोगों को दिखाने के लिए, अपने आप को आई मीन प्रभावशाली बनाने के लिए, आगे बढ़ने के लिए मुझे पैसा चाहिए। क्लेम करिए इस चीज को। And being rich is natural. अमीर होना ही प्राकृतिक है। और एक थॉट ले लीजिएगा आज से कि being poor is unnatural, being poor is sinful, being poor is unnatural और अबनॉर्मल। आज इस लेक्चर को मैं यहीं पर खत्म करूंगा। पहले लेक्चर में आपको तय करना होगा अपने राइट्स को। बहुत सारे आपके राइट हैं जहां पर आपको फिजिकली बहुत सारी नीड को पूरा करना होगा, मेंटल नीड को पूरा करना होगा, स्पिरिचुअल नीड को पूरा करना होगा। दुनिया के लिए कुछ करना है तो पैसा चाहिए, अपने लिए कुछ करना है अपने परिवार के लिए पैसा चाहिए, अपने माइंड के लिए उसको सेटिस्फाई करना है पैसा चाहिए। इट्स नॉट एबनॉर्मल कि आप उस पैसे को इकट्ठा करें, उसको क्लेम करें। और अगर आज इस वक्त आप बैठे एक बार फिर, तो एक काम करिएगा कि आराम से बैठकर उन आवाजों को सुनिएगा जो पैसे के लिए नेगेटिव भरी पड़ी हैं आपके पास। और जैसे जैसे वो आप सुनेंगे, आप उनकी जगह इस आवाज को सुनना शुरू करिए जो आज मैंने आपको तीन आवाजें दी हैं। अमीरी मेरा अधिकार है और अमीर होना मेरा अधिकार है। आगे बढ़ना और अपने, अपने आप को प्रभावशाली बनाना, अपने आप को एक्सप्रेस करना, इसके लिए मुझे पैसा चाहिए और अमीर होना ही नेचुरल है। गरीबी अननेचुरल है, सिंफुल है, अबनॉर्मल है।
पहला लेक्चर आपका यहीं पर समाप्त होता है, जहां पर आप अपने अंदर के अप्रोर को बंद करेंगे, शोर शराबे को बंद करेंगे और एक लाइन को डालेंगे और इस लाइन को आप डालते रहिएगा तब तक, इन आवाजों को तब तक सुनते रहिएगा जब तक कि ये नेचुरली आपके माइंड में ना बैठ जाए। कल फिर मैं मिलूंगा आपको नए लेक्चर के साथ। Thank you very much. अपना ध्यान रखिएगा।